नबस्कार दोस्तों Master Memory Institute में आपका स्वागत है दोस्तों Master Memory आपको प्रोवाइड करता है Online Software Repairing Course अगर आप Online Course करना चाहते हैं जो की है Software का तो आप हमें दिये गए नमबर पे कॉल कर सकते हैं ज़्यादा जानकारी के लिए discussion पे डिटेल दिया हुआ है वहाँ पे आप देख सकते हैं और हमें कॉल कर सकते हैं दोस्तों Question 6 में मैंने आपसे कॉशन किया था कि Qualcomm Chipset वाले Mobile Phone को Fast Boot Mode पे कैनेक करने पर Device Manager में कॉनसर ड्राइवर लेना चीए दोस्तों हमेशा की तरह काफी लोगों ने सही answer दिया है दोस्तों हमेशा की तरह बहुत ही लोगों ने एंसर दिया है लाइक किया है वीडियो को तो दोस्तों इसका सही answer है दोस्तों Android Boot Loader Interface Driver दोस्तों अगर आप कोई भी Qualcomm Chipset वाले Mobile Phone को अगर Fast Boot पे आप कैनेक करते हैं तो आपके Device Manager पे आप जाके चेक कर सकते हैं कि कौन सा ड्राइवर लिया है तो उस टाइम पे आप देखेंगे कि आपके Computer या Laptop पे Android Boot Loader Interface Driver लिया होगा तो दोस्तों अगर आप Fast Boot Mode पे आप कैनेक करते हैं तो Android Boot Loader Interface Driver आपका कैनेक्ट होगा दोस्तों Quiz 7 यानि Mobile Software Quiz 7 का Question है Qualcomm Chipset वाले Mobile Phone को EDL Mode पे कैनेक करने पर Device Manager में कौन सा ड्राइवर लेगा दोस्तों मैंने पिछले Question में आप से पूछा था Qualcomm Chipset वाले Mobile Phone को अगर आप Fast Boot पे कैनेक करते हैं तो कौन सा ड्राइवर लेगा जिसमें काफी लोगों ने सही answer दिया है दोस्तों आज का मेरा Question है दोस्तों EDL Mode पे Qualcomm Chipset वाले Mobile Phone को EDL Mode पे कैनेक करने पर Device Manager में कौन सा ड्राइवर लेता है तो दोस्तों आप बताईए कि मुझे कमेंट्स में कि EDL Mode पे अगर आप Qualcomm Chipset वाले और Mobile Phone को कैनेक करने तो कौन सा ड्राइवर लेगा और दोस्तों आथी साथ वीडियो को like करना बिल्कुल न भूलिए तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था अगर आपको ये वीडियो पसंद तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक करें अगर आप हमाया चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना बोले तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों थैंक यू